नमस्कार, आप देख रहे हैं HS BIHAR, मैं हूं आदेशपुरी। शिवसेना का मुखपत्र सामना पेपर में एक लेख छपा हुआ है जिसमें यह कहा गया है कि जो बॉम्बे और पुणे में जो भीड़ भाड़ है, जो इतनी ज़्यादा जनसंख्या है, उसका सबसे प्रमुख कारण जो है बिहार यूपी के लोग हैं। ये प्रवासी लोग जो कि महाराष्ट्र में आते हैं वहाँ नौकरी करने के लिए, क्योंकि उनके राज्यों में नौकरी नहीं है। आपको बताते चले कि Uddhav Thackeray ने मांग किया है कि भारत सरकार जो है, जो smart city प्रोजेक्ट है उस पर ज़्यादा ध्यान दे बिहार यूपी के ही शहरों पर, और वहाँ पे भी बॉम्बे और पुणे जैसे शहरों का निर्माण करे ताकि ये लोग जो हैं इनका पलायन इन शहरों में ना हो और यहाँ के जो भीड़ भाड़ है वो कम हो सके। ऐसा बयान नितिन गडकरी जो कि केंद्रीय परिवहन मंत्री हैं उनके बयान के बाद आया है शिवसेना का, जिसमें नितिन गडकरी ने कोविड नाइन्टीन के संक्रमण को लेकर ये बताया था कि जितनी बॉम्बे में और पुणे में भीड़ है, अगर ऐसा ही रहा तो इसके काफ़ी घातक परिणाम होंगे। इसके जवाब में ही शिवसेना ने जवाब दिया है और शिवसेना ने एक ही शब्द में ये सब कुछ थोप दिया कि बॉम्बे और पुणे में जो प्रॉब्लम है, जो भीड़ भाड़ है, वो प्रवासियों के कारण ही है। आ, वही पेपर में आगे दिया हुआ है कि लगभग आठ लाख, सात से आठ लाख लोग जो हैं लॉकडाउन लॉकडाउन के दौरान बॉम्बे से बिहार यूपी गए, तो वही तीन लाख जो हैं पुणे से गए। वही डेढ़ लाख लोग जो है पुनः आ चुके हैं और वो बता रहे हैं कि उनके अपने गांव में, अपने क्षेत्रों में, अपने ज़िलों में, अपने राज्य में काम नहीं है, इसलिए वो कोरोना जैसे महामारी को भी साइड में करके पेट के लिए, पेट पालने के लिए बॉम्बे और पुणे जैसे शहरों में वापस लौट रहे हैं। जबकि आपको बताते चले, बिहार में नीतीश कुमार अभी ही कुछ दिन पहले एक गाना लॉन्च किया गया था, न जाइए भैया हो बिहार छोड़ के, और वही नीतीश कुमार ये लगातार ये आग्रह कर रहे हैं कि बिहारियों को कि आपको अब बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आपको अपने ज़िले में, आपके गांव के बगल में ही या गांव में ही आपको काम मिलेगा। औद्योगिक नीति जो है स्किल्ड लेबर के अनुसार ही बनाई जा रही है और फिर से उद्योग को भी बिहार में लाने की कोशिश की जा रही है। अभी 24 जो बड़े औद्योगिक घराने हैं उनको बिहार में लाने के लिए पहल की जा रही है। वही इसके अलावा आपको बताते चले कि बिहार सरकार ने सर्वे कराया और साढ़े छः लाख के आसपास जो है सरकारी और प्राइवेट क्षेत्रों में यहाँ जॉब है बिहार में। लेकिन इन सब के बावजूद जो है पलायन हो रहा है, क्योंकि ट्रेन में हम देख रहे हैं कि अभी कुछ दिन पहले एक रिपोर्ट आया था कि जितने भी बड़े शहरों में बिहार से जाने वाली ट्रेनें हैं उसमें लगभग 200 प्रतिशत तक सीट जो है वेटिंग लिस्ट पर चल रही थी। और अभी भी जो है बिहार में दूसरे राज्यों के जो है बस और मालिक घूम रहे हैं यहाँ पर लेबर की तलाश में।
तो और लेबर जा भी रहे हैं। तो यहाँ पर बिहार में जो है सचमुच ये जॉब की अपॉर्चुनिटी की तो कमी है, लेकिन smart city की अगर बात हो तो बिहार में चार शहर जो है smart city के लिए सिलेक्ट किए गए थे, पटना, भागलपुर, बिहार शरीफ और मुजफ्फरपुर। लेकिन इन चारों शहरों का जो परफॉर्मेंस रिपोर्ट है वो बहुत अच्छा नहीं है। और एक तरह से ये कहें कि अभी तक बिहार में एक भी जो है शहर जो है वो smart city की तरफ अग्रसर नहीं हुआ है, कागज़ों पे ही है। बात करें तो पटना को तैंतीसवां स्थान है जो नेशनल रैंकिंग जारी हुई, 2018 में बाईसवां था, इस बार तैंतीसवां चला गया। वही बिहार शरीफ का तिहत्तरवां है, तो भागलपुर का इकहत्तर और मुजफ्फरपुर का छियानवे है। और सबसे बड़ी बात आपको बता दें कि जो बिहार के नगर विकास मंत्री हैं सुरेश शर्मा, वो मुजफ्फरपुर के ही रहने वाले हैं और 100 smart city में मुजफ्फरपुर का स्थान ही छियानवे है। और मुजफ्फरपुर में वे सारी समस्याएं जो वर्षों से बनी हुई थी वो आज भी विद्यमान हैं। तो बिहार जो है smart city के मामले में काफ़ी पिछड़ा हुआ है। यहाँ पर लगभग काम जो कहें तो बहुत ही कछुआ चाल में चल रही है, बहुत ही सुस्त है यहाँ पे। और यही कारण है कि दूसरे जो बिहार के जो देश के विकसित राज्य हैं, महाराष्ट्र, ये उन सब राज्यों में बिहार से पलायन होता है और वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं अपने कामों को छुपाने के लिए, अपने जो गलतियों को छुपाने के लिए सारा जो है वो मढ़ देते हैं बिहार यूपी के लोगों पे। कोविड नाइन्टीन में बॉम्बे में प्रसार हो रहा है, कम्युनिटी प्रसार हो चुका है लगभग वहाँ पे, वहाँ फेल्योर है सरकार, तो वहाँ बचने का एकमात्र उन्होंने कारण दे दिया कि बिहार के प्रवासी इसके लिए जिम्मेवार हैं, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। महाराष्ट्र के अन्य भी ज़िले हैं जहाँ पर कोविड का बहुत ज़्यादा प्रसार हुआ है, वहाँ बिहारी और प्रवासी बहुत कम मात्रा में हैं, लेकिन फिर भी बिहार को हमेशा ये सुनना पड़ता है। और महाराष्ट्र जो है हमेशा वहाँ की जो सरकारें हैं वो बिहार और उत्तर प्रदेश के जो भी प्रवासी हैं उन पर हमेशा तीखा प्रहार करते रहती है और ये जताते रहती है कि आप लोग के आने से हमारा राज्य जो है वो अनबैलेंस हो रहा है, यहाँ की आबादी अनबैलेंस हो रही है, नौकरियाँ, नौकरियों की कमी हो रही है, या बहुत सारे आरोप लगाते हैं। तो अब ज़रूरत है कि बिहार में भी smart city बनाए जाएं ताकि यहाँ के लोगों के को नौकरियों के लिए दूसरे राज्यों की तरफ रुख न करना पड़े। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे नए चैनल HS BIHAR को Subscribe करना न भूलें। धन्यवाद।